नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी निउस में आपका स्वागत है खबरो के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर बिहार में आज पंचायत उप्चुनाओं के लिए वोटिंग सरकार के इस विभाग में 9109 पदों पर होने वाली है बंपर भरती पढ़ना कहती हासे गोलगर का परिटक जल्द कर सकेंगे दिदार नालता में 26 माई को लगेगा जॉब कैम आकाश मदवाल के मुरीद हुए इर्फान पठान उसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों के ओर विस्तार से बिहार में आज पंचायत उप्चुनाओ के लिए वोटिंग आज यानी की 25 माई को बिहार के 300 प्रखंडों की 593 पंचायतों में 605 पदों के लिए मुख्या पंचायस दस्य वपंच के लिए आज मदान हो रहा है बतादे कि शुनाओ को लिएक 86 मदान केंदर बनाए गया है आपके जानकारी के लिए बतादे कि मदान की शुरवाद सुभा 7 बजे से हो चुकी है जो की शाम 5 बजे तक चलेगी वहीं वोटों की गिंती 27 मई को सुभा 8 बजे से संबंधित प्रखंड मुख्याले ओपर होगी मालुमों कि सभी पदों के लिए अलग-अलग एवियम में वोट डाले जाड़ हैं आपके जानकारी के लिए बतादे कि वोट डालने वाले वोटों की फोटोग्राफी भी होड़ाई है सरकार के इस विवाग में 9109 पदों पर होने वाली है बंपर भरती अगर आप भी नौकरी की तलाश में है और आपको सरकारी नौकरी करने की इच्छा है तो यह खबर आपके लिए है बतादे कि पंचाईती राज विवाग के अपर मुखे सचीव मिहीर कुमार सिंग के दोरा बिहार की राजधानी पटना में पत्रकारों से बाचीत करते वे जानकारी दी गई है कि बहुत जल्दी पंचाईती राज विवाग में 9109 पदों पर नुक्ती की जाएगी जिनमें 7,017 लेकपाल, 80 सहायक, 326, कारेपालक सहायक और डाटा एंट्री ओपरेटर एवं 266 प्रकंट पंचायत राज पतादिकारी की सम्विदा पर नुक्ती की जाएगी उन्हों बताय कि इसके लिए बहुत जल्दी नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा इसके साथ ही ग्राम कचरी सचीव के ब्यूद पदों को भी इसी साल भढ़ा जाएगा जो खाली है जिनकी संक्या कुल 1420 है बालुम हो कि विवाग की ओर से सभी रिक्त पदों को देख रेख में नियूरो नेफरोलोजी वर हरदय रोग से जुरे विवाग की शुरुवात की गई है मालुम हो कि यहाँ कुल 6 फैकलिटी के द्वारा जॉइन किया गया है जिसके बाद ही OPD सेवा की शुरुवात कर दी गई है बताते कि पिछले एक साल से इस विवाग से दॉक्टर का कारेकाल खत्म हो गया था जिसके बाद अस्पताल में तीनों विवागों के OPD को बंद कर दिया गया था लेकिन अब एक बार फिर से इसकी शुरुवात हो गई है जिससे की उन मरीजों को काफी राहत मिलेगी जो नियूरो नेफरोलोजी वर हरदय रोग से पि बंद बिहार की कबिनेत बैठक में नई सक्चक नियामवाली पर मुहल लगाई गई है तब से लगाता नियोजिस सक्चकों के द्वरा सरकार के खिलाफ इस मामले को लेकर विरोद किया जारा है बतादे कि सक्चकों का या विरोद अब भी जारी है और सिक्षकों के धैरी की परिक्षा लेना बंद करें इसलिए सरकार से अपील करते हुए उन्होंने कहा कि राजे के नियोजिस सिक्षकों को विरा सर्त राजे कर्मी घोशत करने के लिए अध्यापक नियमावाली 2023 में आविशक संसोधन करें। और सिर्यों पर चरते वे पूरे पटना का नजारा ले सकते हैं। यात्रियों के भीर को देखते वे समर स्पेशल ट्रेनों का होगा परिचालन। रेल्वे की ओर से यात्रियों के अतरक्त भीर को देखते वे समर स्पेशल ट्रेनों के परिचालन के शिर्वात की गई है। बता दे कि समर स्पेशल ट्रेन अगर तल्ला से गया सिल्चर से गोड़कपूर न्यू जलपाई गुरी से ओखा और गुहाटी से पूने के लिए चलेंगे जोकी वनवे स्पेशल ट्रेन हों गया। जानकाडी के लिए बता दी कि जिन समर स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया गया है। कि एक लाग सत्तर हजार विद्याले अध्यापकों की नुक्ती के लिए इसी माह विग्यापन जारी किया जा सकता है क्योंकि विग्यापन जारी करने से पहले कुछ आपचारिक ताइप पूरी करनी होती है जिसके तहत उसका ड्राफ्ट सिक्छा विवाग को भेजा गया है बता दे कि सिक्छा विवाग को भेजेगा इस ड्राफ्ट का सबसे पहले विवाग की ओर से मुल्यांकन किया जाएगा और देखा जाएगा कि ड्राफ्ट नियमावाली के अनुसार है या नहीं और फिर इस ड्राफ्ट को विवाग की ओर से बिहार लोग सेवा आयो को भेज इसके बाद बिहार लोग सेवायों की और से विद्याले अध्यापकों के लिए विग्यापन जाली किया जाएगा। आपने पिता के साथ एक रील अप्लोड किया गया है जिसमें वो काफी मस्ती करते ही नजर आ रही है। बता दे कि उनके इस वीडियो को उनके फैंस के द्वारा खूब पसंद किया जारा है। मकान तोड़े जारी के मामले पर दर्ज की गई आचिका पर सुनवाई की बता दे कि सुनवाई के दौरान कोट के द्वारा यह असपस्ट कर दिया गया कि नेपाली नगर में मकान तोड़ा जाना अवैथ है। माई कोट की द्वारा इस मामले पर निर्न देते वे बताया गया है कि जिन्भी लोगों के मकानों को गैर कानूनी तरीके से तोरा गया है। में गर्मी की छुटी होने वाली है, ऐसे में सरकारी विद्यालियों में समर कैम्प का आयोजन किया जाने वाला है, जो कि 30 जून तक चलेगा। को निर्देश दिया गया है कि वो सभी अपने छेतर के तहट आने वाले विद्याले प्रधान को निर्देशित करे और सभी स्वयम सेवकों को 30 मही तक सभी चीज़े उपलब्ध करवा दे। नालंदा में 26 मई को लगेगा जॉब कैम्प, अगर आपी बिरोजगार है तो आपके लिए खुश खबरी है, बतादे कि कलियाने 26 मई को बिहार के नालंदा में बिहार सरीफ प्रखन अंदरगज जिला नियोजनाले, सह मोडल करियर सेंटर MCC, परिसर में रोजगार मेला का जाना आनिवारे होगा, उनका चला नियोजनाले से संबनित होना आवश्चक है, कैम्प में विन्यवंधन की विवस्था रहेगी, इसके लिए युवाओं को किसी तरह का कोई सुल्क नहीं देना होगा पट्टा महावीर मंदिल की दान पेटी में मिले इतने 2000 के नोट, जब से RBI यारि की Reserve Bank of India के दोरा 2000 रुपए को वापस लेने का फैसला लिया गया है, तब से सभी लोगों के मन में यह चल रहा है कि आखर उनके पास मौजूद 2000 रुपए के नोट को बिना बैंक चाए, कैसे खत्म किया जाए, ऐसे में कई लोग 2000 के नोट से सोने की खड़िदारी कर रहे हैं, तो कई लोग नोटों को मंदरों के दान पेटी में डाल रहे हैं, ऐसे में बिहार के राजधानी पत्ना महावीर मंदिल में जब दान पेटी को खोला गया तो उसमें से केवल 4 2000 रुपए क के नोट निकले, वहाई 24 रुपए के नोट की संख्या इसके पुर्व 17 और 18 मैं को कुल 6 नोट थे, वही 26 और 27 अप्रेल को 2000 रुपए के सरवाधिक नोट मिले थे, जसकी संख्या कुल 25 थी, वही इसे पुर 25 और 26 जङनवरी को 2000 रुपा के कुल 10 नोट दान पेटी से निका इसके लावा राजपूत और मुस्लिमों पर भी दाव खेला गया है। यादव अरडिया से जाकिर हुसैन पुर्णिया से नीरस सिंग समेट कहीं लोगों को जलाध्यक्ष बनाया गया है आकाश मदवाल के मुरीद हुए इरफान पठान, बीते दिन IPL 2023 के सोलवे सीजन के एलिमिंटर मुकाबले में मुंबई इंडियन्स और लखनाओ सूपर जायांट के बीच भिरंद देखने को मिली वह उनके सांदा परफॉर्मस को देखते वे पुर्व भारती क्रिकेटर और मौजूद अकमेंटेटर इरफान पठान के दौरा भी स्टार स्पोर्ट से खास बाचीत करने के दौरान आकाश मदवाल को लेकर कहा गया जानियाद बिहार में क्या है पिट्रॉल डीजल के रेट बिहार में आज यानी गुरुबार को पिट्रॉल डीजल के रेट जारी की गए इसके बाद राधधानी पटना में आज पिट्रॉल 107.24 रुपे और डीजल 94.64 रुपे प्रति लीटर में मिल रहा है वाईपुनिया में पिट्रोल कीमत 107.98 रुपे प्रती लीटर है भागलपुर में पिट्रोल कीमत 107.98 रुपे प्रती लीटर निर्धारित की गई है इसके साथ ही किया में पेटरोली कीमत 1.803 रूपय और डीजल कीमत 95.64 रूपय प्रती लिटर है, बता दे की बिहार में पेटरोल का इट सबसरा किसन कंच में है, जहां पेटरोल 16 дорूपय प्रती लीटर और डीजल 96.2,3 रूपय प्रती लीटर की दर से मिल रहा है वीति धिन में रफ पूछे का सवाल का आप लोग में से बहुत लोग इनप जाब हमें हमारी कमेंप्ट सक्षिन váks में लिख कर दिया है जिन्वाने हमारे पूछे का सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है निननुको ओलो कुमार, कुमारी संचना, अमिद कुमार, पी के पा सेक्शन में कर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहाई नूज साथ ही अगर आप युदूब से देखें चनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेस्बुक से देखें तो पेस को फॉलो करना ना झाले देखें बाद